हेलो दोस्तों, चलिए आज हम आलू का चटपटा सा स्नैक्स रेडी करेंगे और ये बहुत ही कम टाइम में बन जाता है, तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इसके लिए हम ले लेंगे चार आलू, तो ये मैंने मीडियम साइज़ के लिए है, तो आप क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसको हमने इस तरीके से पीसेस में कट कर दी है। आप जैसे भी चाहो पीसेस कट कर सकते हो। इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब चलिए ले लेते हैं हम कढ़ाई, इसमें डाल दिया है तेल। आप जो भी तेल मतलब फ्राई के लिए यूज़ करते हो ले सकते हो। तो इसको हमें अभी ही थोड़ा मतलब हल्का गर्म रखना है, ठीक है, ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है। आ, ये देखिए बहुत हल्का, अगर ज़्यादा गर्म में डालेंगे तो एकदम से क्या हो गया, आलू ऊपर से पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे, ठीक है। तो धीम रखनी है बिल्कुल, जो गैस की फ्लेम बिल्कुल धीम रखनी है। जब ये सॉफ्ट हो जाएंगे ना आलू, तब इसके बाद हम इसकी जो फ्लेम है उसको बिल्कुल हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे पाँच दस मिनट के लिए इसको गोल्डन ब्राउन तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो इसी तरीके से हमें करना है। तो चलिए इसको हम एक प्लेट, एक बाउल में या प्लेट में जिसमें भी निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए इस तरीके से बस एक टिप का ध्यान रखना है आपको कि जब आप आलू डालो ना तो गैस की फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए, बस हल्का गर्म होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद फिर आप तेज़ पर इसको फ्राई करोगे तो कुरकुरे से आलू बनकर रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए हमने एक बाउल में इसको निकाल लिया है और बहुत ही करारे बने हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसमें हम मसाले की मिक्सिंग कर लेंगे। तो ये देखिए शेजवान की जो चटनी आती है दस रुपये का पैक है, तो ईज़िली मार्केट में मिल जाता है। अगर आप चाहो तो घर पे भी बना सकते हो। तो ये देखिए पूरा एक पैकेट मैं इसमें डाल दूंगी। तो इसमें क्या होता है कि इसमें सारी चीज़ें ऑलरेडी मिली होती है, तो अलग से हम इसमें नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। ये देखिए हमने डाल दी है सारी। अब देखिए एक और मसाला इसमें ऐड करेंगे, ये पेरी पेरी मसाला है। तो ये स्नैक्स में आलू के जो स्नैक्स बनाते हैं ना, तो उसमें इसको डालोगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये मैंने आधा पैकेट इसमें डाला है। तो बस इसमें दोस्तों ये दो ही मसाले डालेंगे, ज़्यादा इसमें एक्स्ट्रा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। और बिल्कुल जैसे chilli potato होता है ना, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आता है। तो आप एक बार इसको ट्राई करना, तो फिर उसके बाद आप कमेंट्स करके बताना कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप कुछ झटपट सा बनाना चाहते हो, ज़्यादा टाइम मतलब किचन में स्पेंड नहीं करना चाहते हो, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। देखिए थोड़ा बहुत धनिया डाल दिया है और थोड़ी बहुत प्याज, और ये जो हरी वाली प्याज होती है ना वो डाल दी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप जो जैसा भी चाहो ऊपर से गार्निश कर सकते हो। चलिए इसको भी हम इस तरीके से मिला देंगे। ऐसे क्या होगा ना, अच्छे से अच्छे से आलू में सारे जो मसाले से अच्छे से बाइंडिंग हो जाएंगे। तो ये देखिए देखने में लग रहा है ना बिल्कुल चटपटा। तो चलिए इसको सर्व कर देते हैं। तो आप किसी भी चटनी के साथ या सॉस के साथ इसको खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी, झटपट बन जाता है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।